हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Snehit Mishra. स्वागत है तुम्हारा इस भारत के सबसे क्रेडिबल एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे, जहां पे हम कर रहे हैं IIT JEE MAINS और ADVANCE की तैयारी। अभी तक हमने बच्चा फिजिक्स बहुत अच्छे से पहला चैप्टर खत्म किया जिसका नाम था वेक्टर। क्या नाम था? वेक्टर। अब उसके बाद बारी आती है दूसरे चैप्टर की, और दूसरा चैप्टर का नाम मैं डायरेक्टली बोर्ड पे लिखने जा रहा हूं और वहां से हम शुरुआत करने वाले हैं बिना कोई वाहियात बातों के, क्योंकि मुझे इस प्लेटफॉर्म की क्रेडिबिलिटी बरकरार रखनी है। भारत का सबसे क्रेडिबल प्लेटफॉर्म इसीलिए नहीं कहा जाता क्योंकि यहाँ पे सिर्फ वो चीज़ें होती हैं जो कि आपको आईआईटी के एग्ज़ाम में काम आएगा। फिजिक्स बहुत बड़ी है, मैं तुम्हें फिजिक्स पढ़ाने कभी नहीं आया। मैंने कहा है ना, मैं तुम्हें आईआईटी के गेट तक पहुंचाने आया हूं। उस गेट तक पहुंचने में फिजिक्स एक सब्जेक्ट है, वो मायने रखती है। मैंने कभी नहीं कहा कि फिजिक्स पढ़ के सिलेक्शन होगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स आपको तीनों पढ़ने होंगे। मैं फिजिक्स का टीचर हूँ, बट मैं ये बेवकूफ़ी वाले भ्रम में कभी नहीं रहता कि बच्चे को सिर्फ फिजिक्स पे ध्यान देना चाहिए क्योंकि मैं फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ। नहीं, तुम्हें तीनों पढ़ना होगा। और मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ तो मैं अपने ऊपर दावा करता हूँ, मैं अपने ऊपर गारंटी लेता हूँ कि मैं तुम्हें आईआईटी पहुँचने लायक बना करके यहाँ से भेजूंगा। ये मेरी गारंटी है। और वो वादा तो याद ही है, मेरे नोट से ही सवाल आते हैं। <laughs> तो वो वादा मैं अभी भी बरकरार रखता हूँ। अपने टॉपिक का नाम देते हैं बेसिक मैथमेटिक्स। इसका मैं बेस तैयार करूंगा, बेसिक मैथमेटिक्स, स्पेशली लास्ट में दे देना फॉर फिजिक्स। वैसे तो सारी की सारी मैथमेटिक्स ही फिजिक्स के लिए बनाई गई है, बट वो मैथमेटिक्स पढ़ाना मेरा काम नहीं है। मेरा काम है <laughs> फिजिक्स पढ़ाना। मैथमेटिक्स आपको मैथ्स वाले सर पढ़ाएंगे। तो मास्टर साहब, आप ये मैथमेटिक्स बेसिक आप क्यों पढ़ा रहे हो? बच्चा, तुम मैथमेटिक्स बहुत ज़्यादा डीप में पढ़ोगे अपने ग्यारहवीं और बारहवीं के दौरान, ठीक है। लेकिन मैं फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ तो फिजिक्स में छोटे मोटे मैथमेटिकल जो फार्मूले हैं, मैथमेटिकल चीज़ें हैं, वो यूज होती हैं, है ना। तो उसे आप यहाँ पढ़ोगे, जबकि आपके मैथ्स वाले टीचर उसे बहुत डिटेल में पढ़ाएंगे, बट मैं तब तक का तो वेट कर नहीं सकता, और ये हर टीचर नहीं करता, तो हर टीचर बताते हैं। दूसरी चीज़ एक बात ध्यान रखना कि मैं जब मैथमेटिक्स लिख रहा हूँ तो उसके आगे बेसिक लगा रहा हूँ, तो आप जो टॉपिक्स देखोगे, अगर आपने पहले पढ़ रखे हैं तो आपको लगेगा कि बहुत ऊपर ऊपर से पढ़ाया जा रहा है, बट मेरा काम मैथ्स पढ़ाना है नहीं, मेरा काम है बेसिक मैथ्स पढ़ाना जो कि फिजिक्स में काम है। तो मैं उतना पढ़ाऊंगा जितना आपके फिजिक्स के लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी मैं बाकी जो फिजिक्स के लिए टीचर्स पढ़ाते हैं उससे ज़्यादा ही पढ़ा दूंगा तुम्हें, उससे डीपर वे में ही पढ़ा दूंगा। बट ये मत सोचना कि मुझे और चीज़ें जाननी थी, वो आपको मैथ्स वाले टीचर बताएंगे। मैं सिर्फ उतना बताऊंगा जिससे फिजिक्स की गाड़ी स्मूथली चले, ठीक है। अब आते हैं बात की बेसिक मैथमेटिक्स पढ़नी क्यों है, मैथमेटिक्स ही क्यों पढ़नी है।
मास्टर साहब आप तो फिजिक्स पढ़ाते हो, मैथमेटिक्स क्यों पढ़ा रहे हो? इसका जवाब है बच्चे मैथमेटिक्स के डेफिनेशन में। मैथमेटिक्स को सिंपली हम लिखते हैं mathematics is the language of physics, language of physics. इसमें एक बात समझनी है हमें कि फिजिक्स की लैंग्वेज है मैथमेटिक्स, वो कैसे? अब मैं बताऊंगा वो कैसे। मैं और तुम बात कर रहे हैं, मैं तुमसे किस भाषा में बात कर रहा हूँ? उस भाषा का नाम है हिंदी। अगर मैं हिंदी नहीं जानता तो मैं अपनी भावनाओं को तुम तक नहीं पहुँचा पाता। Got it? तो ये भाषा ने क्या काम किया, मेरी भावनाओं को तुम तक पहुंचाया। उसी तरीके से फिजिक्स को पढ़ने के लिए एक भाषा चाहिए और उस भाषा को डेवलप किया गया, उसका नाम दिया गया क्या? मैथमेटिक्स। तो क्या सर हम इंग्लिश और हिंदी में फिजिक्स को नहीं पढ़ सकते थे? बिल्कुल पढ़ सकते थे। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ तुम्हें। तुमने Newton second law of motion पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ में शायद। वो क्या कहता है, मैं इंग्लिश में फिजिक्स पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ तुम्हें, इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करना। वो क्या कहता है कि the rate in change of momentum is directly proportional या इज डायरेक्टली नहीं, is equal to force applied. ये कहा जाता है कि the rate in change of momentum is equal to force applied या directly proportional to force applied. ठीक है, ये मैंने फिजिक्स किस भाषा में बताई तुम्हें, किस लैंग्वेज में लिखी हुई है ये? मेरा बच्चा बोलेगा मास्टर साहब इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी गई है, इसी में पढ़ा दो। मैंने बोला बहुत अच्छा। अब मैं एक और लैंग्वेज लिखता हूँ और वो क्या है, force equal to D P by D T, या इसे अगर दसवीं में तुमने पढ़ा होगा तो del P by del T. ये मैं बताऊंगा तुम्हें, basic mathematics है, D P by D T क्या होता है। बट अगर तुम नौवीं की बात करते हो तो तुमने ये पढ़ा होगा D P by D T, यानी change in momentum upon change in time. Rate का मतलब टाइम होता है। इसी इंग्लिश वाले चीज़ को मैंने मैथमेटिकल टर्म में लिखा है। ये इतनी बड़ी चीज़ थी जिसमें बहुत सारी वाहियात चीज़ें थी, the, in, of, is, to, applied, ये बहुत वाहियात चीज़ है। इसमें सिर्फ और सिर्फ काम की चीज़ें आ गई, बहुत छोटा सा हो गया, कॉम्पैक्ट हो गया और मुझे कहना आसान हो गया कि rate in change of momentum is equal to force applied. तो मैथमेटिक्स जो है वो फिजिक्स को बहुत ही बेहतर ढंग से रिप्रेजेंट कर सकती है। क्या आपको दिखा? मेरा बच्चा बोलेगा हाँ मास्टर साहब दिखा। तो तुम्हें ये बात क्लियर हुई कि हम मैथमेटिक्स क्यों पढ़ रहे हैं फिजिक्स में। पूरी दुनिया में ही मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स बनाई ही गई है फिजिक्स के लिए। मैथमेटिक्स का अपना कुछ अस्तित्व नहीं होता। एक फिनमैन नाम के teacher थे, उन्होंने कहा था कि मैथमेटिशियन क्या बात कर रहे हैं उन्हें खुद पता नहीं होता, वो बस बात कर रहे होते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स का कॉन्टेक्स्ट ही होता है फिजिक्स के बेस पे। मैथमेटिक्स अस्तित्व में ही है क्योंकि फिजिक्स है। फिजिक्स को एक प्रॉब्लम आई तो फिजिक्स ने बोला अच्छा चिंटू इधर आ, तू एक चीज़ बना मैथ्स, फिर बना करके ला, मैं सॉल्व करूंगा इसको, मैं यूज़ करूंगा, फिजिक्स को आगे बढ़ाऊंगा। तो बच्चे क्या बात मेरी समझ आई कि मैथमेटिक्स हम क्यों पढ़ रहे हैं?
क्योंकि मैथमेटिक्स लैंग्वेज ऑफ फिजिक्स है। इस चीज़ को नोट करने की ज़रूरत नहीं, तुम बस ये नोट कर लेना कि मैथमेटिक्स क्या होती है, तो mathematics is the language of physics. आप आईआईटीज़ की तैयारी कर रहे हो ना, नीट की तो नहीं कर रहे, क्योंकि अगर आप नीट के कर रहे होते तो आप मेरे Snehit Mishra नीट फिजिक्स वाले चैनल पे होते। तुम्हारा मास्टर इतना वो है मेहनती, मेहनती नहीं इतना पागल सा कि मतलब मेरे लिए बहुत आसान था तुम्हारे इसी वीडियो लेक्चर के नीचे आईआईटी दे करके स्लैश नीट लिखना, बट नहीं, क्रेडिबिलिटी लूज होती है। और भारत में अभी कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं जो अपना क्रेडिबिलिटी बरकरार रख के रखा हुआ है। सभी अपने प्रमोशन में लगे हुए हैं, पढ़ाई कुछ भी रैंक दस लाख में खरीदते हैं, छापते हैं, बच्चा लालच में जाता है और वो काम चल जाता है उनका। मुझे वो चीज़ नहीं करनी। मुझसे दो बच्चे सिलेक्ट होंगे, दस हज़ार रैंक आएंगे, मैं बताऊंगा, एक रैंक आएगा मैं एक रैंक बताऊंगा, मुझसे नहीं सिलेक्ट होंगे बच्चे मैं बताऊंगा कि नहीं हुए, अभी तक तो हुए हैं, आगे भी बताऊंगा। तो ये क्रेडिबिलिटी मुझे बनानी है। तो इसलिए मैंने क्या किया कि आईआईटी के लिए मैंने सोचा कि मैं थोड़ी मेहनत ज़्यादा करूंगा, आईआईटी के बच्चों को अलग पढ़ा दूंगा, नीट वाले बच्चों को अलग पढ़ा दूंगा। फिजिक्स सेम है, अप्रोच अलग है। क्या मेरी बात समझ में आई? तुमने बोला हाँ माट साहब समझ में आई। बेसिक मैथमेटिक्स में हमें कौन कौन से टॉपिक्स पढ़नी है, ये पहला लेक्चर है तुम्हारा बेसिक मैथमेटिक्स का, है ना? बोलो हाँ। हाँ माट साहब है। तो पहले लेक्चर में और दूसरे लेक्चर में मैं तुम्हें छोटी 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 ढेर सारी चीज़ें बता करके और दो लेक्चर में छोटे छोटे टॉपिक्स खत्म करूंगा। और बेसिक मैथमेटिक्स मेरे पढ़ाने का जो मेन मकसद है वो है कैलकुलस पढ़ाना, जो फिजिक्स में बहुत ज़्यादा यूज होती है। न्यूटन का दिमाग था, न्यूटन जैसा साइंटिस्ट अभी तक पैदा नहीं हुआ। मतलब सोचो ना, न्यूटन फिजिक्स बना रहा था, मैथमेटिक्स उस टाइम भी थी, न्यूटन फिजिक्स मतलब थ्योरीज बना रहे थे, थ्योरीज में कुछ प्रॉब्लम्स आई तो उसने अपना मैथमेटिक्स डेवलप कर दिया, जिसे हम कैलकुलस कहते हैं, और वो हमें आज पढ़नी होती है। <laughs> समझो उसका दिमाग क्या चल रहा था। मतलब कि मुझे प्रॉब्लम आई तो मैं मैथमेटिक्स डेवलप कर दूंगा, तुम्हें फिजिक्स में प्रॉब्लम आ रही है तो तुम नया फिजिक्स डेवलप कर दोगे। न्यूटन का दिमाग है। तो मैं शुरुआत में ट्रिग्नोमेट्री, क्वाड्रेटिक, वो सारी चीज़ें, ग्राफ थोड़ी थोड़ी बताऊंगा, और उसके बाद दो लेक्चर लगेंगे सिर्फ वो छोटी छोटी बातें बताने में। फिर तीसरे लेक्चर से मैं अप्रॉक्सीमेटली कैलकुलस चालू कर दूंगा, चार से पाँच लेक्चर लगेंगे, आठ से नौ लेक्चर में तुम्हारा बेसिक मैथमेटिक्स खत्म हो जाएगा। क्या मेरी बात क्लियर है? हाँ माट साहब क्लियर है। वेक्टर्स तुमने प्रैक्टिस कर रखे होंगे, मैं उम्मीद करता हूं कि तुम वेक्टर्स को बहुत अच्छे से रिवीजन कर रहे होगे। क्या मेरी बात क्लियर है? हाँ माट साहब क्लियर है। बेसिक मैथमेटिक्स का मैं पहला टॉपिक तुमसे लेने जा रहा हूं। सबसे छोटी चीज़ जिस पे बच्चों को कंफ्यूजन होती है, जो तुम्हें भी होगी, वो है एंगल। सबसे पहला सवाल आता है व्हाट इज एंगल, बता सकते हो तो बताओ। क्या मेरा बच्चा बता सकता है व्हाट इज एंगल? बचपन से नाम लेते आ रहे हो, शायद पांचवी छठी से तुमने नाम लेना चालू कर दिया होगा, angle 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 angle, what is angle? सोचो, क्या खुलना एंगल है? दिखता तो सभी को ऐसा है कि अच्छा ये एंगल बोलते हैं इसे, कोन को एंगल बोलते हैं, कॉर्नर को एंगल बोलते हैं, बट क्या है? एक कोई बच्चा बोल सकता है मेजरमेंट ऑफ कॉर्नर, कोई बच्चा बोल सकता है कि कितना खुलाव है, कितना ओपनिंग है उसका मेजरमेंट, सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन एंगल वास्तविकता में मेजर किस चीज़ को करता है? व्हाट डू एंगल मेजर, दूसरा सवाल है।
क्या मेरी बच्चे को बात ये समझ आई ये सवाल, व्हाट do angle measures? ये दोनों सवालों का जवाब उसी में है कि एंगल है क्या। सोच लिया? अब मैं बोलना चालू करूं, परमिशन है तुम्हारी? चलिए, फिजिक्स में या मैथमेटिक्स में कोई भी नई चीज़ इंट्रोड्यूस होती है मेरे बच्चे, तो वो इसलिए इंट्रोड्यूस होती है क्योंकि पुरानी चीज़ों से काम नहीं चल सकता था, तो हमें नया चीज़ लाना पड़ेगा। ठीक, मैं दो पैरों से नहीं चल सकता तो मैं तीसरा पैर जोड़ लूँगा। ठीक, साइकिल दो चक्कों पे बच्चे से नहीं चलती तो दो चक्के एक्स्ट्रा जोड़ लेते हैं ताकि वो चल पाए। तो फिजिक्स में पहले से बहुत चीज़ें चल रही थी, कुछ प्रॉब्लम आए, उसका एक सॉल्यूशन है एंगल। वो प्रॉब्लम क्या थी वो समझना हमारे लिए ज़रूरी है। क्या मैं समझाना चालू करूं? हाँ माट साहब समझाओ। हम बचपन से ही, फिजिक्स बचपन से ही डिस्टेंस को नापने में माहिर था, दूरियों को नापने में माहिर था। एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर ये नापे जा रहे थे बहुत आसानी से, बहुत अच्छे से नापे जा रहे थे। एक कोई गाड़ी थी, राम लाल जी की गाड़ी थी, मोहन द्विवेदी जी बैठे थे, बैठे हैं। ये गाड़ी जो है सो यहाँ पे खड़ी है, मान लो कि मैं इसे रेफरेंस पॉइंट लेता हूँ जीरो, ठीक है। ये यहाँ पे खड़ी है और यहाँ से चलती है। ये गाड़ी मैं सेम टू सेम कैसे बनाऊँगा, चलो ये गाड़ी चलकर यहाँ पे पहुँच गई, बंदे वहीं पे बैठे हुए हैं और ये चल के पहुँच गए, सीधी रेखा में चला इसने और ये पहुँच गया। सपोज ये जीरो से चलना चालू हुआ और ये दस सौ मीटर आगे बढ़ गया, सॉरी दस नहीं सौ मीटर आगे बढ़ गया, ठीक। हमने डिस्टेंस नापा, यहाँ पे एक स्केल रखा, यहाँ पे एक स्केल रखा, नापा तो क्या हुआ, सौ मीटर हमें आया। गॉट it? क्या मेरे बच्चे को ये बात क्लियर है? अब मुझे एक सवाल का जवाब दो। मान लो कि मैंने गाड़ी पे ये पॉइंट सिलेक्ट किया, ये अगर गाड़ी सौ मीटर चली है तो गाड़ी का ये वाला पॉइंट कहाँ होगा, सौ मीटर चलने के बाद यहाँ, तो गाड़ी का ये वाला पॉइंट कितना चला होगा मेरे बच्चे? ये भी सर सौ मीटर ही चला होगा क्योंकि सीधी रेखा में चल रहा है तो गाड़ी का हर पॉइंट सौ मीटर में चलेगा। क्या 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 क्या, गाड़ी का हर पॉइंट सौ मीटर चलेगा? तुमने बोला हाँ माट साहब। मैंने बोला अच्छा इतना सिंपल बात है, यानी ये वाला पॉइंट भी सौ मीटर चलेगा? हाँ माट साहब ये पॉइंट भी सौ मीटर चला। अच्छा ये वाला पॉइंट कितना चलेगा? माट साहब ये भी सौ मीटर चलेगा। मैंने बोला बहुत अच्छी बात है। तो मतलब चलने में अगर हम किसी चीज़ को नाप लेते हैं दूरी को, तो उसका हर पॉइंट जो है वो सेम डिस्टेंस तय करता है। तुमने बोला हाँ। अब मैंने बोला कि देखो क्या करते हैं, ये एक स्टिक लिया स्केल का, क्या लिया, स्टिक लिया, इस पे मेजरमेंट दिया हुआ है, स्टिक लिया, ठीक है। इसको यहाँ पे कील ठोक दिया, ठीक है। अब इस पे इधर से फोर्स लगाना चालू किया, ये क्या होगा, ऐसे घूमेगा। ये कील ठोक दिया यहाँ पे, यहाँ पे फोर्स लगाना चालू किया तो ये कैसे घूमेगा, ये ऐसे घूम जाएगा। तो एक समय के बाद ये स्केल यहाँ पहुँच जाएगा। क्या मेरी बात समझ आई? यह स्केल एक समय के बाद यहाँ पहुँच जाएगा। अब बच्चे ने डिस्टेंस वाला ही दिमाग लगाया कि हर पॉइंट जो है वो एक दूरी तय करती है। बच्चे ने इस पॉइंट को सिलेक्ट किया, ये पॉइंट मान लो कि इतना दूर गया, इसने तीन मीटर कवर किया, मान लो तीन मीटर कवर किया। क्या मेरा बच्चा, मैं इस पॉइंट को सिलेक्ट करूंगा, ये भी तीन मीटर चला, जवाब दो, तुम्हारा जवाब ऑब्वियस है, नहीं मास्टर साहब ये तीन मीटर नहीं चला। क्या ये वाला पॉइंट बच्चा तीन मीटर चला होगा? नहीं मास्टर साहब ये भी तीन मीटर नहीं चला, ये दोनों तीन मीटर से कम चले हैं। प्रॉब्लम आ गई डिस्टेंस को नापने में। जब हम किसी चीज़ को सीधा सीधा चला रहे थे तो हम बहुत आसानी से किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, माइल में नाप रहे थे। क्या मेरी बात क्लियर? हाँ मास्टर साहब क्लियर है। जबकि हमने किसी स्केल को घुमाया, किसी एक पॉइंट को फिक्स कर, फिक्स करके, कहने का मतलब हुआ कि रोटेट कराया किसी एक पॉइंट को फिक्स करके, तब हम जो बहुत पुराने ज़माने से दस हज़ार सालों से हम नापने की प्रक्रिया अपना रहे थे वो फेल हो गई। यहाँ पे वो कहती थी कि अगर कोई बॉडी लीनियर मोशन कर रहा है तो उसका हर पॉइंट जो है वो सेम दूरी तय करेगा। स्केल ने घुमा दिया खुद को, हर पॉइंट इसका सेम दूरी तय नहीं कर रहा था। तो अब हमारे जीवन में आ गई समस्या, और समस्या के रूप में आता है समाधान। आपदा को अवसर में बदला गया, आपदा आ गई, अवसर बनाना पड़ेगा। क्या मेरे बच्चे को बात क्लियर है? क्लियर है। तो अब इस पे सोचना चालू किया गया। क्या ये तुम्हें ये एग्जाम्पल नोट करना है? मैं कहूँगा नोट कर लो। दस सेकंड रुकता हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। व्हाट्सअप दस सेकंड नहीं हुआ, आपने तेज गिना। इसके नीचे एक चीज़ लिख लेना ताकि बाद में तुम्हें याद रहे कि in initial days of physics development we use to use we use to measure distance as in kilometer, meter. The concept used was that in motion, whenever a body travel a certain distance, every point of that body travel the same distance. Every point of that body travels the same distance. But when we experience the rotational motion, this concept got wrong, and then and then a problem was invented, and as a problem we need a solution, and that solution is called angle. और वो सॉल्यूशन क्या है? एंगल है। अब मैं एंगल कैसे डेवलप हुआ वो बताने की कोशिश करता हूँ। क्या करता हूँ? कोशिश करता हूँ। क्या मैं उस स्केल को सिर्फ एक लाइन से दिखा दूँ? तुमने बोला हाँ, मैंने बोला ठीक है, परमिशन के लिए thank you. मैंने इस स्केल को इधर से धक्का मारा, क्या मारा? धक्का मारा, ये घूम के यहाँ चला गया, ठीक है। ये थोड़ा सा मुझे राउंड बनाना, सर्कुलर बनेगा ना, क्या मेरी बात क्लियर? ठीक, ये हो गई। ये क्या एक बड़े सर्कल का पार्ट होगा? इमेजिन करो, होगा, ठीक है। ये बड़े सर्कल का रेडियस होगा, ये भी रेडियस होगा। क्या मेरी बात क्लियर है? अब हमें क्या मेजर करना है, इसका खुलना, कितना खुला है। डिस्टेंस के तौर पे हम इसे नहीं नाप सकते क्योंकि मिस्टेक हो रहा था। तो कोई एक ऐसी चीज़ जो कांस्टेंट है वो हमें ढूंढनी होगी। क्या कांस्टेंट है? एक बात ध्यान देना, ये आर था तो ये इतना बड़ा लेंथ खुला, ठीक है। इसी आर को हम थोड़ा और बढ़ा देते हैं और इतने ही खुलापन पे करते हैं, तो क्या ये जो आर्क है इसे बोलते हैं आर्क, ठीक है, और इसे बोला रेडियस, are to नाम दे देते हैं, इसे आर वन नाम दे देते हैं। क्या मैंने रेडियस बढ़ाया तो आर्क भी बढ़ गया? यहीं पे इमेजिन करो, आप अगर इसी एंगल पे रेडियस बढ़ाते हो तो क्या आर्क बढ़ जाता है? ठीक, क्या आर्क बढ़ जाता है? यानी कि आर्क का बढ़ना रेडियस के बढ़ने पर डिपेंड कर रहा है, यानी कि आर्क लेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ रेडियस के। क्या मेरी बात क्लियर है? आर्क लेंथ क्या इसके प्रोपोर्शनल हुआ रेडियस के। प्रोपोर्शनैलिटी आपको शायद आती होगी, आपको प्रोपोर्शनैलिटी के साथ यहाँ पे बताया जाए कि कॉन्स्टेंट्स क्यों आते हैं, कॉन्स्टेंट्स क्यों आते हैं वो मैं बताऊंगा आगे जब प्रोपोर्शनैलिटी का एक छोटा सा टॉपिक लूंगा कि why constant is introduced when we change proportionality with equality. ये बहुत सरल सा टॉपिक है, कोई बताता नहीं है, मास्टर सोचता है अंडरस्टूड है कि बच्चे को समझ में आती है, बट ये मैं मान के चलता हूँ कि नो एक्सपेक्टेशन, बच्चे से कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करना कि उसे आता ही है, सब कुछ बतानी है, छोटी छोटी चीज़ बतानी है, एंगल बताने की चीज़ नहीं है, कहीं काम नहीं आएगी, बट एक कॉन्सेप्चुअल फील आएगा आपको, हाँ ये चीज़ें जाननी चाहिए। आर्क लेंथ क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रेडियस के है। तो जब आर्क लेंथ, ये प्रोपोर्शनैलिटी को हम इक्वल में बदलेंगे तो यहाँ पे के आएगा, एक कांस्टेंट आएगा और के इंटू रेडियस, ठीक है। तो के बराबर क्या होगा? आर्क लेंथ अपॉन रेडियस। क्या मेरी बात क्लियर है? <clears throat> क्या मेरी बात एक क्लियर है? ये जो के आया यही एंगल है मेरे बच्चे, क्या है ये? एंगल है। यानी कि तुमने टेंथ में एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, theta equal to arc upon radius. Arc को हम एल से रिप्रेजेंट करते थे, आर को, रेडियस को आर से, तो थीटा बराबर एल बाई आर आपने नाम सुना होगा, और एल बराबर आर थीटा तो आपने सुना ही होगा। कभी आपने सोचा था ये कैसे आता है? ये इस कॉन्सेप्ट से आता है। मैं जानता हूं कि बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्हों जिन्हें इस बात में भी कंफ्यूजन है कि प्रोपोर्शनैलिटी को कांस्टेंट और इक्वल के साथ क्यों बदलते हैं, होगी ना, बहुतों को जवाब नहीं दिया जाता। चलो मैं इसको अभी ही बता देता हूं। एंगल यहाँ पे मैं कंक्लूड कर लूँ फिर बताता हूँ उस बात पे क्यों आता है वो प्रोपोर्शनैलिटी की जगह पे equal to constant. L equal to R theta आपने समझा, यानी कि अब जो थीटा है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, चाहे आप इसे एल वन मान लो, इसे एल टू मान लो, तो L one upon R one करो या L two upon R two करो। तो इस खुलेपन को नापने का हमारे पास एक सिस्टम आ गया जिसे हमने कहा कहा थीटा कहा। Got it? क्या मेरी बात आपको क्लियर हो गई?
Got it. अब एक और कॉन्सेप्ट इस पे चलते हैं। क्या कॉन्सेप्ट चलेंगे थीटा नापने के चक्कर में ही, कि सपोज करो कि ये एक रेडियस है, ठीक है, इसको मैंने पूरा का पूरा एक चक्कर लगवा दिया। कितना चक्कर लगवाया? पूरा का पूरा एक चक्कर लगवाया। इसे मैं मिटा रहा हूँ बच्चे, तुमने परमिशन दी तो मैं मिटा देता हूँ। एक चक्कर लगवाया, ठीक है, तो एक चक्कर में मेरा सरकमफ्रेंस कितना हुआ, यानी एक चक्कर में आर्क लेंथ कितना हो गया, आर्क लेंथ पूरे सर्कल को लेंगे तो आर्क लेंथ हो गया टू पाई आर. क्या मेरी बात क्लियर है? और अपॉन रेडियस क्या हो गया, रेडियस हो गया आर, तो आर से आर कैंसिल हो गया, आ गया टू पाई, यानी कि एल बाई आर की वैल्यू टू पाई आई, और एल बाई आर क्या होता है, थीटा। यानी कि पूरा एक कंप्लीट सर्कल करने में जो हम एंगल कवर करते हैं उसे बोलते हैं टू पाई। यूनिट क्या होगी sir? SI unit of angle is radian. क्या होता है? डिग्री आपने पढ़ रखी है, डिग्री ऐसा यूनिट नहीं होती। डिग्री समझने में आसान है क्योंकि हम एक दो तीन चार करके नाप लेते हैं। पाई तो हम सर एरिया सरकमफ्रेंस ये सब में नाप देते हैं, इसमें कैसे होगा? मैंने बताया ना, देखो ऐसे होगा, थीटा पाई आ गया, तो ये टू पाई रेडियन होगा थीटा की वैल्यू। इस पॉइंट से मैं क्या समझूं सर? इस पॉइंट से आप ये समझो कि पूरे एक चक्कर लगाने में कितना दूरी कोई भी ऑब्जेक्ट रोटेशनल मोशन में कवर कर सकता है, उसे बोलेंगे टू पाई रेडियन। क्या मेरी बात ये क्लियर है? इसे एक पॉइंट के फॉर्म में लिखने की कोशिश करो। मैं लिखता हूँ, in one complete circle any body moves two pi radian. क्या मेरी बात क्लियर हुई? Any body moves two pi radian. मैं ऊपर का चीज़ें मिटा रहा हूँ। What is angle, समझ आई? एक डिस्टेंस को मेजर करने का तरीका। आज से आपको एंगल कोई बोले कि किस चीज़ को मेजर करते हैं, तो डिस्टेंस को मेजर करते हैं। और एंगल क्या है? एक रेशियो है। एंगल की यूनिट क्या होगी? रेडियन होगी। इसे भी आपने नोट कर लिया होगा, मैंने पूरे का पूरा क्लियर कर दिया। मैंने अभी तक आपको क्या बताया? एंगल है वो क्या है? एल बटा आर, ठीक है। इसकी एसआई यूनिट क्या होती है? रेडियन। इसकी अदर यूनिट क्या होती है? डिग्री, ठीक है। एक कंप्लीट सर्कल में कितना रेडियन होगा? Two pi radian. रेडियन को ऊपर में सी से डिनोट करते हैं, ठीक है। ये चीज़ें हमने देख ली, बहुत बेसिक सी थी। क्या मेरी बात मेरे बच्चों को क्लियर है? हाँ माट साहब क्लियर है। मैंने बोला ठीक, तुमने भी बोला ठीक। अब हमें ये बात करनी है कि हमने एंगल को मेज़र करने के दो यूनिट्स जाने, तो इसे इंटर कन्वर्जन भी सीखना होगा, जैसे मीटर और सेंटीमीटर लेंथ को नापने के यूनिट्स हैं, तो मीटर से सेंटीमीटर में बदलना और सेंटीमीटर से मीटर में बदलना हमें आना चाहिए। तो हमें रेडियन से डिग्री में और डिग्री से रेडियन में बदलना आना चाहिए। मैं प्रोपोर्शनैलिटी वाला मुझे अभी भी याद है तो मैं बताऊंगा, चिंता मत करो। टॉपिक है इंटर कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स या फिर of radian to degree. Radian से डिग्री में कैसे बदले उसका इंटर कन्वर्जन, और डिग्री से रेडियन में कैसे बदले उसका इंटर कन्वर्जन। क्या मेरी बात यहाँ पे क्लियर है? इस टॉपिक को समझने की शुरुआत हम करते हैं। मैंने एक रेडियस बनाया, एक कंप्लीट सर्कल बना दिया, ठीक। एक कंप्लीट सर्कल को हम घूमने में कितना एंगल कवर करते हैं? टू पाई रेडियन, ठीक है। और आपने नौवीं दसवीं में पढ़ा होगा कि एक कंप्लीट सर्कल को हम घूमते हैं तो कितना डिग्री डिग्री चलते हैं? तीन सौ साठ डिग्री चलते हैं, ठीक है। तो यानी कि पाई रेडियन का मतलब कितना हुआ? तीन सौ साठ बटा दो, यानी कि एक सौ अस्सी डिग्री। यानी पाई रेडियन में कितना डिग्री? एक सौ अस्सी डिग्री। यानी कि एक रेडियन में कितना डिग्री? एक रेडियन में होगा एक सौ अस्सी डिग्री बटा पाई, एक सौ अस्सी बटा पाई डिग्री, सॉरी, ठीक है। यानी कि एक रेडियन में एक सौ अस्सी बटा पाई, तो यानी एक्स रेडियन में कितना होगा? एक्स रेडियन में कितना होगा? एक्स रेडियन में होगा एक सौ अस्सी बटा पाई इंटू एक्स डिग्री। ये कन्वर्जन फार्मूला हो गया। अगर एक्स रेडियन को डिग्री में बदलनी है तो हमें ये फार्मूला यूज करना होगा। एक सवाल मैं तुमसे कराता हूँ। मान लो दस रेडियन है, ठीक है, इसे डिग्री में बदलो, कैसे बदलोगे? दस रेडियन है, इसे डिग्री में बदलो। सिंपली वो फार्मूला लगाएंगे, एक सौ अस्सी बटा पाई इंटू दस डिग्री, अठारह सौ बटा पाई डिग्री। जनरली आप जब रेडियन को देखोगे तो उसमें पाई वाला टर्म इंक्लूड होगा, ऐसे बहुत कम दिया जाता है, दस रेडियन बारह रेडियन ऐसे बहुत कम होते हैं। आपको जनरली कैसे दिखेंगे मैं दिखाता हूँ। जैसे क्वेश्चन है पाई बाई टू रेडियन को डिग्री में बदलो, पाई बाई टू रेडियन को डिग्री में बदलो। ट्राई करना, खुद से ट्राई करो, मुझे रोको, बोर्ड में वो अपने फ़ोन में बटन दबाओ, मुझे रोको। ट्राई किया, शाबाश, अरे यार। सॉल्यूशन, माट सब सॉल्यूशन कर दो। पाई बाई टू रेडियन को हमें बदलना है किसमें, डिग्री में। फार्मूला कौन सा लगाएंगे, एक्स रेडियन बराबर क्या होता है, one eighty upon pi into x degree, यानी कि पाई बाई टू रेडियन में कितना होगा, एक सौ अस्सी upon pi into pi by two degree. Pi से पाई कैंसिल, दो से एक सौ अस्सी कैंसिल, नब्बे बार में, यानी पाई बाई टू रेडियन का मतलब होता है नाइन्टी डिग्री, जो कि आपको पता होगा, ये खास एंगल है। पाई बाई टू रेडियन यानी कि नाइन्टी डिग्री। एक और बनाना क्वेश्चन है तुम्हारा, पाई बाई सिक्स रेडियन को बदलो डिग्री में। पाई बाई सिक्स रेडियन को बदलिए आप भाई साहब डिग्री में, इसे डिग्री दो, सिंपल सी वही बात है। पाई बाई सिक्स को अगर रेडियन में बदलना है तो इसे क्या करेंगे, वन एट्टी अपॉन पाई, अगर उधर दिख रहा होगा तो देख लो, नहीं तो मेरी बातों पे ध्यान दो। एक सौ अस्सी गुना पाई बाई सिक्स, पाई से पाई कैंसिल, सिक्स से एक सौ अस्सी तीस बार में कैंसिल, यानी pi by six equal to thirty degree. एक और सवाल इधर कर दो, इधर जगह है मेरे लिए तो। पाई बाई ट्वेल्व, हाँ pi pi by twelve radian को आपको डिग्री में बदलना है, बदलने की कोशिश करो, वही तरीका, पाई बाई ट्वेल्व रेडियन बराबर एक सौ अस्सी बटा पाई, एक्स की जगह पे पाई बाई ट्वेल्व रख दो, पंद्रह डिग्री, यानी कि पाई बाई ट्वेल्व यानी कि पंद्रह डिग्री is correct answer. तो आपको रेडियन से डिग्री में और डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना आना चाहिए। मैंने यहाँ पे तुम्हें रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करना सिखाया है, रेडियन से डिग्री में। अब डिग्री से रेडियन में सिंपल सी बात है, इसी को उल्टा करना होता है, तो मैं वो भी बता देता हूँ, ठीक है, वो भी बताता हूँ। क्लीन कर दूँ मैं, नोट कर लिया तुमने, एक दो तीन चार एग्जाम्पल सफिशियंट है। ये सिर्फ प्रैक्टिस के लिए कराई जाती है चीज़ें, इसमें आप समय के साथ फ्लुएंट होगा। आप चिंता मत करो कि याद नहीं है, कोई बात नहीं, मैं जो चीज़ याद करनी होगी उस पर मैं ऐसे बोलता हूँ कि ये नहीं याद करोगे तुम्हारा दस हज़ार सालों में भी सिलेक्शन नहीं होगा। बट मैंने अभी ये नहीं बोला तो ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें समय के साथ तुम्हारा फ्लुएंट करवा दूंगा। तुम आईआईटी की तैयारी कर रहे हो, तुम्हारे ब्रेन को थोड़ा सा टफनेस देना मेरा फ़र्ज है, ताकि वो ब्रेन जो है वो ADVANCE के लिए प्रिपेयर तो हो जाए। ये जो छोटे छोटे टॉपिक्स होते हैं ना एलेवेंथ में पढ़ाए जाते हैं, इसमें कोई जान नहीं होती। काइनेमेटिक्स जब आप एग्जाम देने जाओगे jee advanced के तो आप दो दिन में कंप्लीट कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे लूँगा तीस लेक्चर अप्रॉक्स काइनेमेटिक्स का। क्यों? क्योंकि काइनेमेटिक्स एक ऐसा फील्ड है जिसमें रिस्क कम है, उससे सवाल जनरली बन जाते हैं बच्चों से। तो काइनेमेटिक्स ही एक ऐसा चैप्टर जिसमें मास्टर जो है वो बच्चे के दिमाग को पूरा रगड़ देता है एकदम जान लगा के, ताकि घिस जाए। तब जब Newton's law of motion, work power energy, फिर थर्मोडायनेमिक्स, ये सब पे जाते जाते बच्चा एक मजबूत दिमाग के साथ जाता है, नहीं तो ऐसे भाग जाएगा बच्चा यार। <laughs> मेरा काम सिर्फ लेक्चर देना थोड़ी है, मेरा काम है कि तुम्हें सिलेक्ट करवाना, नहीं तो इसका फ़ायदा ही क्या है। अब कन्वर्जन फ्रॉम, मैंने क्या कहा था, रेडियन टू डिग्री किया ना, बोलो हाँ, तो अब डिग्री टू रेडियन करते हैं। सेम वही बात, एक सर्कल में जब हम कोई घूमते हैं तो हमारा जो है वो 180 डिग्री, एक सॉरी 360 डिग्री, एक नए तरीके से इसको बताता हूँ, ठीक है। जब हम किसी सर्कल में आधा घूमते हैं, ठीक है, मतलब यहाँ से गए यहाँ घूमा, तो हमने कितना घूमा, 180 डिग्री, और ऐसे रेडियन में कितना घूमा, pi by two pi by two radian, two pi पूरे चक्कर में तो आधे में two pi by two radian, तो टू से टू कैंसिल, यानी कि 180 डिग्री घूमने में पाई रेडियन हम घूमते हैं, ठीक है। तो <clears throat> वन डिग्री घूमने में पाई बाई 180 रेडियन, तो एक्स डिग्री घूमने में pi by 180 into x radian, formula आ गया। अब इस पर हम कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। फार्मूला आपको दिमाग में रखना है, फ्लुएंट होना है, फार्मूले से नहीं फ्लुएंसी आनी चाहिए। आपको दिमाग में बस ये याद रखना है कि पाई रेडियन इक्वल टू होता है 180 डिग्री। सवाल नंबर एक मेरा बच्चा करने को तैयार, 90 डिग्री को रेडियन में बदलो। क्वेश्चन नंबर टू, एक सौ अस्सी डिग्री, नहीं ये तो ठीक है, 120 डिग्री को। थर्ड है वन, अरे 180 बार बार क्यों जा रहा है, 45 डिग्री को। क्वेश्चन नंबर फोर है 15 डिग्री को। क्वेश्चन नंबर फाइव है 20 डिग्री को। क्वेश्चन नंबर सिक्स है फोर्टी फाइव सिक्सटी हो गया, सेवेंटी फाइव भी कर ही लो। क्वेश्चन नंबर सेवन है 160 डिग्री को। क्वेश्चन नंबर एट है 270 डिग्री को। सभी एंगल्स का एक खास सिग्निफिकेंस है, मैं वही दे रहा हूँ ताकि तुम्हारे काम आए वो। जीरो डिग्री को। क्वेश्चन नंबर टेन एक और कर दूँ, दस दस डिग्री को ही बदल ही लो। ग्यारह एक और दे देता हूँ, वो है हंड्रेड डिग्री को बदल ही लो। एक और थोड़ा सा एक सौ पैंतालीस डिग्री को बदल ही लो। अच्छा हाँ, एक और एक सौ साठ डिग्री को बदल ही लो। ये मैंने कितना एक सौ साठ दे दिया है, ठीक है, तब एक सौ साठ नहीं, फिर बारह ही बना। चलिए try it as fast as you can. दस बीस तीस, एक सौ बीस सेकंड का खेल है, एक सौ बीस भी बहुत ज़्यादा है, सौ सेकंड का खेल है। बनाओ मज़े के साथ बनाइए, मैं आपका वेट करता हूँ। हाय, धोखा मत देना बे, बनाना।
तुम्हारे माट साहब की ये आज की पांचवी क्लास है, तो तुम्हारा माट साहब पाँच घंटे से खड़ा है, मुस्कुरा रहा है। किसके लिए? तुम्हारे लिए। तुम किसके लिए पढ़ रहे हो? नब्बे परसेंट मेरे लिए, दस परसेंट सॉरी नब्बे परसेंट तुम्हारे लिए, दस परसेंट मेरे लिए। आपके लिए क्यों? तुम जिस दिन जाओगे उस दिन मेरी क्रेडिबिलिटी स्ट्रांग होगी, क्योंकि मैं मार्केट में, मार्केट नहीं बोलता, मैं इस जगत में, शिक्षा जगत में, सॉरी भगवान माफ़ करना, मार्केट बहुत गंदा शब्द है, मैं नहीं चाहता ये जो एंटरप्रेन्योर, एजुकेशन इंडस्ट्री ये सब बोलते हैं ना, मुझे बहुत दुख होता है अंदर से कि कहाँ हम क्या कर रहे हैं। इस शिक्षा में क्रेडिबिलिटी के दम पे ही मैं टिका हूँ, क्योंकि बहुत पैसे तो बहुत कम हो गए, एक्सेसिबिलिटी भी बढ़ गई, आप हज़ार teacher से पढ़ सकते हो, सभी कोई आपके पास है, क्रेडिबिलिटी नहीं है। आपको सबको देख करके लगता है कि इसने तो रैंक खरीदे होंगे, ये तो झूठ बोलता है, ये तो ऊपर से ऐसे ऐसे बोल के बहुत मोटिवेट करता है बच्चों को, कोर्स में ला करके फिर सिलेक्ट नहीं होते बच्चे। मुझे वो सारी चीज़ें हटानी है। जब कोई एक इंसान कुछ अच्छा मुहिम चलाता है ना, तो सभी फिर उसके देखा देखी आते हैं। मुझे क्रेडिबल बनना है, और आप लोग भी क्रेडिबिलिटी को सपोर्ट करना, तभी सारे कोचिंग्स वाले क्रेडिबल बनेंगे, है ना। तब तब वो जाकर के अपने जेन्युइन रैंक्स दिखा पाएंगे। आप कहो कि सर कोई बात नहीं, आपके अंदर रैंक हंड्रेड नहीं आया ना, कोचिंग वालों को बोलो रैंक हंड्रेड नहीं आया ना, कोई बात नहीं, आप हम नहीं देखना चाहते रैंक हंड्रेड, आपका जो आया है वो दिखा दो। क्रेडिबिलिटी है, सम्मान है इसका। जब आप क्रेडिबिलिटी को सम्मान देना चालू करोगे तो कोचिंग वाले भी रैंक खरीदना बंद कर देंगे। और इस मुहिम में मैं जुड़ा हुआ हूँ कि मैं सिर्फ क्रेडिबिलिटी, विश्वसनीयता, आप विश्वास कर पाओ कि Snehit Sir ने जो बोला वो बोला, वो सत्य है, वो लक्ष्मण की लकीर है एकदम, वो नहीं मिट सकती। चलो, इतने भाषण के दौरान तुमने ये सॉल्व कर लिया होगा। क्या मैं इसे सॉल्व करूं? कर देता हूं। 90 degree pi by one eighty x, pi by one eighty किया इंटू नाइन्टी रखा एक्स के जगह पे, और यहाँ पर रेडियन लगाया नाइन्टी से टू, यानी कि पाई बाई टू रेडियन। क्या नाइन्टी डिग्री समझ आई? एक सौ बीस रखो इसके जगह पे, नाइन्टी की जगह पे क्या रखो, एक सौ बीस, two pi by three radian. एक सौ बीस का भी हो गया। फोर्टी फाइव का एक करता हूँ, forty five degree equal to pi by one eighty into forty five, four बार में equal to pi by four radian. क्या मेरी बात क्लियर है? ये नहीं दिखे तो कोई बात नहीं, आसान सी चीज़ है, पाई बाई फोर रेडियन आप कर सकते हो खुद से। अब मैं ये सब चीज़ें नहीं बताऊंगा, माफ़ करना मुझे।
IITian हो ना मेरे लिए तुम, तुम अपने लिए बच्चे होगे, मेरे लिए तुम ऑलरेडी IITian हो। तो मैं एक IITian से बात कर रहा हूँ, एक IITian को ये सारी चीज़ें बताऊँ मैं, मैं नहीं समझता, तुम्हारी इज्जत में खलल पड़ जाएगी मेरे दोस्त <laughs> कि एक नॉन IITian इंसान IITians को बताए, मेरी औकात नहीं भाई। चलो <coughs> हमने दो कन्वर्जन सीख लिए और ये दोनों इंपॉर्टेंट थे। वो वाली बात कर लेते हैं कि प्रोपोर्शनैलिटी के जगह पे constant plus equal to Q introduce होता है। छोटा सा टॉपिक देते हैं, why constant is introduced in place of proportionality. क्या मेरी बात क्लियर है इस टॉपिक की? हाँ क्लियर है। मैं थोड़ा तेज चलूँगा इस टॉपिक को समझाने में, क्योंकि ये टॉपिक ऐसी है जो तुम्हें बहुत आसान सी है और इस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं होती, बट मैं एक अंदर की बात बता रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे साथ चलना, कॉपी पेन रख दो, अभी मैं जो बोल रहा हूँ वो देखना। प्रोपोर्शनैलिटी का मतलब होता है कि ये एक रिश्ता है। क्या है? एक रिश्ता है, R I S T A, रिश्ता बिटवीन टू, दो फिजिकल क्वांटिटीज, फिजिकल क्वांटिटीज के बीच का ये रिश्ता है, ठीक है। दो में से एक होता है इंडिपेंडेंट और दूसरा होता है डिपेंडेंट फिजिकल क्वांटिटी। जब मैं यूनिट एंड डायमेंशन बताऊंगा तो इसमें डायरेक्टली डिटेल में बताऊंगा कि इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट क्या होता है, ठीक है। मैं एक एग्जांपल से तुम्हें समझाता हूँ कि एक पौधा है, ठीक है, ये एक पौधा है, इसमें हम पानी देंगे तो इसका साइज बढ़ेगा, ठीक है, इसमें पानी देंगे तो इसका साइज बढ़ेगा। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि इसका साइज बढ़ेगा और पानी ऑटोमेटिक इसमें आ जाएगा? नहीं हो सकता। यानी कि पानी का देना इसके साइज पर डिपेंड नहीं करता, तो पानी जो है वो इंडिपेंडेंट फिजिकल क्वांटिटी है और साइज का बढ़ना क्या होगा, डिपेंडेंट फिजिकल क्वांटिटी है, ठीक है। तो प्रोपोर्शनैलिटी जो है वो इन्हीं दो फिजिकल क्वांटिटी के बीच रिश्ता दिखाता है कि यानी अगर आप पानी ज़्यादा दोगे तो साइज ज़्यादा बढ़ेगा, साइज ज़्यादा बढ़ेगा तो पानी ज़्यादा दिया जरूरी नहीं है, वो अलग फैक्टर्स पे भी डिपेंड करता है। तो पानी देने से साइज बढ़ता है, पानी देने से साइज बढ़ता है, पानी देने से साइज बढ़ता है। तो हम कैसे लिखेंगे, पानी देना, सॉरी साइज का बढ़ना जो है वो किसके प्रोपोर्शनल है, पानी देने के, यानी साइज जितना बढ़ेगा वो किस पर डिपेंड करेगा, पानी के देने पे। अब इसको हम मैथमेटिकल समझने की कोशिश करते हैं। सपोज ये चार फीट का है, कब, जब इसमें हमने दो लीटर पानी दिया था। ये आठ फीट का हो गया, कब, जब इसमें हमने चार लीटर पानी दिया था। ये बारह फीट का हो गया, कब, जब इसमें हमने छः लीटर पानी दिया था। क्या मेरी बात क्लियर है? ये एक डेटा हमने ऑब्जर्व किया, ऐसा डेटा होता है, ठीक। अब हमने क्या दिखाया कि ये जो साइज है वो इसमें जितना पानी दिया है उसका दुगना है। तो क्या लिखेंगे कि ये तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पानी है, और अगर हम इसे इक्वल में बदलना चाहें तो साइज जो है वो इक्वल टू है दो गुना पानी के, यानी पानी जितना दिया उसका दो गुना साइज इसका हो गया। तो देखा प्रोपोर्शनैलिटी को हमने हटाया तो एक इक्वल टू के साथ कांस्टेंट आना निश्चित बात है, इस मैथमेटिक्स से आता है। तो मैंने जो वहाँ पे बताया कि L upon R equal to theta, L equal to R theta, हमने बोला था कि L directly proportional to R है, ये मैंने बोला था तुमसे, ये मैंने बोला था। अब सपोज कि लेंथ है किसी आर्क का दो मीटर और उसका रेडियस है एक मीटर, तीन मीटर हुआ, चार मीटर हुआ तो ये रेडियस हो गया दो मीटर, ये हुआ छः मीटर तो ये हुआ तीन मीटर, ये हुआ आठ मीटर तो ये हुआ चार मीटर। क्या रेडियस और लेंथ दोनों एक दूसरे के सहारे सहारे बढ़ रहे हैं? हाँ बढ़ रहे हैं मास्टर साहब। तो मैंने क्या कह दिया कि मैंने कहा कि एल जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर है। तो अब इक्वालिटी में हमें लाना होगा, तो क्या लिखूंगा कि जो लेंथ है आर्क का वो इक्वल टू है दो गुना आर्क के। देखो एक का दो गुना दो, दो का दो गुना चार, तीन का दो गुना छः, चार का दो, दो गुना आठ। तो ये इक्वालिटी लाया तो इक्वल टू के साथ कांस्टेंट आया, और यही कांस्टेंट क्या होता है मेरे लिए एंगल। ये कांस्टेंट क्या हुआ मेरे लिए एंगल। जब ऐसी स्थिति होगी तो जो एंगल मिलेगा L by R equal to theta, तो एल अगर दो मीटर लिया और वन लिया थीटा, ये लिया अगर, तो थीटा की वैल्यू कितने आ गई दो, ये किसमें आई रेडियन में। तो ऐसे कंडीशन में जो थीटा की वैल्यू होगी वो दो रेडियन आएगी, और यही एक कांस्टेंट वैल्यू थी। तो समझ में क्या आपको बात आ गई कि किसी भी प्रोपोर्शनैलिटी को इक्वालिटी और कांस्टेंट से क्यों हम रिप्लेस करते हैं, क्योंकि वो प्रोपोर्शनैलिटी जो है वो इक्वल टू और कांस्टेंट के जगह पे ही लिखी जाती है, ठीक है। वो रिलेशन था, बढ़ रहा था, हमने सिर्फ बढ़ने को बताया तो प्रोपोर्शनैलिटी लगाया, कितना गुना बढ़ रहा था वो लगाया तो इक्वल टू के साथ वो कांस्टेंट लगा दिया। ये अंदर की बात है। क्या मेरे बच्चे ने मुस्कुराते हुए बोला हाँ सर? मुस्कुराहट नहीं दिखी यार तुम्हारे चेहरे पे, जरा मुस्कुराना। ये बात क्लियर हुई? चलो नोट करो तेजी के साथ इसे, हो गया नोट। बात करते हैं ट्रिगोनोमेट्री पे।
एक पहला ऐसा खास अच्छा सा टॉपिक जिसको आप दसवीं में पढ़ चुके हो, तो मैं वही चीज़ें वापस से रिवाइज करवाऊंगा। ट्रिगोनोमेट्री में हम क्या पढ़ते थे? ट्रिएंगल के बारे में पढ़ते थे। किस ट्रिएंगल के बारे में पढ़ते थे? राइट एंगल ट्रिएंगल के बारे में पढ़ते थे। ये 90 डिग्री होता था, तुमने बोला हाँ होता था। इसको मान लो थीटा ये एंगल है, ठीक है। थीटा के सामने वाले को परपेंडिकुलर कहते थे, एडजेसेंट वाले को बेस, और इसको हाइपोटेन्यूज, ठीक। इन तीनों में सबसे बड़ा साइड होता है हाइपोटेन्यूज। ये भी बात आपको क्लियर है कि आपको सिमिलर ट्रायंगल पता है तो सिमिलैरिटी मैं नहीं पढ़ा रहा, और सिमिलैरिटी बहुत कम काम आती, आती ही नहीं। ये ट्रायंगल है, ठीक। इस ट्रायंगल से रिलेटेड आपको एक थ्योरम पता होगा, वो थ्योरम क्या था, वो थ्योरम आपको जानना है। वो ट्रिग्नोमेट्री का नहीं है, बट वो थ्योरम जानना है। Sum of any two sides of any triangle, not only right angle triangle, any triangle is always greater than third side. क्या मेरी बात ये क्लियर हुई? हाँ सर क्लियर है, ठीक है। अब आपने ट्रिग्नोमेट्री में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़े थे, क्या पढ़े थे? ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। क्या मुझे बताने की ज़रूरत है? मुझे बताने में शर्म आ रही है, बट मैं शर्माते शर्माते बताऊंगा, ऐसे ढक लूँगा सर और फिर बताऊंगा। चलो तुम बताओ, साइन थीटा क्या था, कॉस थीटा क्या था, टैन थीटा क्या था? फिर इधर बताना, उल्टा पूछूंगा तुमसे, कॉट थीटा क्या था, कॉसेक थीटा क्या था, और एक और क्या आता है, सेक थीटा क्या था। चलो बताओ। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, sine theta P by H, B by H, P by B. क्या मेरी बात यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। कॉट थीटा बताओ, कॉट थीटा टेन थीटा का उल्टा यानी B by P, cosec theta sine theta का उल्टा यानी H by P, sec theta cos theta का उल्टा यानी एच बाई बी। क्या ये मेरी बात क्लियर है? हाँ क्लियर है सर। आगे बढ़े, ठीक है। दो तीन चीज़ें इसका रिलेशन होता था, वो बेसिक बेसिक चीज़ आपको जाननी है। Sine theta into cosec theta, या ऐसे लिखने के बजाय हाँ ऐसे sine theta into cosec theta equal to one, cos theta into sec theta equal to one, tan theta into cot theta equal to one. Note करो इसे, जल्दी नोट करना मेरे बच्चे, ठीक।
एक और चीज़, sine square theta plus cos square theta equal to one, cosec square theta minus cot square theta equal to one, ठीक है। फिर आती है क्या, sec square theta minus tan square theta equal to one. ये चीज़ें नोट करो। कितनी चीज़ें वन के बराबर है, एक दो तीन चार पाँच छः। तुम्हारी खासियत इस बात में नहीं है कि तुम sine square theta plus cos square theta को वन लिख सकते हो, तुम्हारी खासियत इस बात में है कि वन की जगह पे तुम साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकते हो या नहीं। मेरा चश्मा मिल गया, thanks, बेड पे ही था। चलो, क्या तुम लिख सकते हो या नहीं, इस बात को ध्यान रखना। मतलब इधर से इधर जाना एक गधे को भी आता है, इधर से इधर आना समझदार लोगों को आता है। तुम समझदार इंसान हो, तुम्हें आना चाहिए। एक और लिख लो, वो तुम्हें समझने की ज़रूरत नहीं है बट काम आता है। Sine two theta equal to two sine theta into cos theta. पहले चैप्टर काइनेमेटिक्स में ही एक जगह पर डेरिवेशन के दौरान पे काम आती है ये चीज़ें। इसके अलावा एक खास ट्रिएंगल होता है, उसे जानने की तुम्हें ज़रूरत है। रेड मार्कर मिला है तो रेड मार्क रेड मार्कर से हेडिंग दूंगा, स्पेशल ट्रिएंगल। वो स्पेशल ट्रिएंगल क्या है? कुछ स्पेशल ट्रिएंगल नहीं है, वो राइट एंगल ट्रिएंगल ही है। उसमें एक एंगल होता है थर्टी सेवन डिग्री, दूसरा एंगल होता है फिफ्टी थ्री डिग्री। इसमें इसके सामने वाले साइड का मेजरमेंट सबसे छोटा यानी तीन होता है, उससे बड़ा नीचे वाला और सबसे बड़ा ये सामने वाला, तीन चार पाँच, ये खास याद रखना। अब इस ट्रायंगल के लिए आपको सारे ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज याद होने चाहिए, यानी कि साइन थर्टी सेवन डिग्री कितना होगा बताओ, पी बाई एच करो, पी बाई एच करो, तीन बाई पाँच लिखो। कॉस थर्टी सेवन डिग्री कितना होगा बताओ, चार बटा पाँच होगा, देख लो बेस है अपन हाइपोटेन्यूज है। टेन थर्टी सेवन डिग्री कितना होगा, तीन बटा चार होगा, यानी पी बाई बी होगा। यहाँ पे चाहो तो तुम वो वाली चीज़ भी लिख सकते हो, टेन थीटा बराबर sine theta upon cos theta, ये गधे को भी लिखना आता है। साइन थीटा बराबर tan theta into cos theta लिखना समझदारी की बात है, या कॉस थीटा बराबर sine theta upon tan theta लिखना समझदारी की बात है। या आपने tan thirty seven cos thirty seven और tan thirty sorry sine thirty seven cos thirty seven और टेन थर्टी सेवन लिखा, तुमने बोला हाँ व्हाट्सएप लिख लिया, कॉपी में दिखाना मुझे, नोट्स भेजना मुझे टेलीग्राम पे, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, मैं सबका नोट्स चेक करता हूँ। दूसरी आती है साइन फिफ्टी थ्री डिग्री। अब फिफ्टी थ्री डिग्री के लिए ये परपेंडिकुलर हो गया, इसके सामने वाला ये है, तो ये परपेंडिकुलर, ये हाइ, ये हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज, यानी कि चार बटे पाँच। कॉस फिफ्टी थ्री डिग्री ये क्या हो गया, तीन बटे पाँच। Tan fifty three degree equal to चार बटे तीन, ठीक।
क्या मेरी बात क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है, बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया देख के। ये सारी चीज़ें आपको जाननी थी। ये ट्रायंगल जिसको याद नहीं होगा ना, उसको दस हज़ार जन्मों में भी सिलेक्शन होने की उम्मीद नहीं रखना। मुझे बस सीरियसली मैं क्लैरिटी बता रहा हूँ, मैं रूड हूँ, thank you बोलो इस रूडनेस के लिए, क्रेडिबिलिटी मेंटेन करनी है। ये ट्रायंगल जिसको याद नहीं है उसका सिलेक्शन होना असंभव है, नहीं हो सकता। ये छोटी सी बात है ना, याद करो। तीन चार पाँच है, थर्टी सेवन, कंफ्यूज मत होना कि हमेशा तीन चार पाँच करेंगे। Sine thirty seven three by five याद होनी चाहिए, cos thirty seven four by five याद होनी चाहिए आपको, tan thirty seven three by four याद होनी चाहिए। होगी तुम्हें, नहीं होगी, सिलेक्शन चाहिए ना, याद करना, ठीक। ट्रिग्नोमेट्री में हमने ये देख लिया, नोट करो इतना। बात करते हैं स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन के इसके बाद, और उसके बाद लेक्चर को रैप अप करते हैं। फिर अगले क्लास में बायोनोमियल अप्रोक्सीमेशन से चालू करेंगे अपनी चीज़ बातचीत को। बायोनोमियल अप्रोक्सीमेशन करते हुए फिर अपन स्लोप की तरफ जाएंगे, स्लोप से equation of straight line, parabola, rectangular, hyperbola करते हुए फिर कैलकुलस में जंप कर जाएंगे। मैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बताऊंगा क्योंकि वो काम नहीं आते। तो तुम जिस भी मास्टर से पढ़ते हो, अगर उसने हीरो बन के बताया है, मास्टर्स में भी तो कंपटीशन होते हैं ना यार, वो बताते हैं मैं वैसी चीज़ बताऊंगा जो यूज ही नहीं होता है, लेकिन मैं वैसी चीज़ कॉपी में डाल दूंगा जो कि बच्चा देख के कहेगा अच्छा वो मास्टर ने पढ़ाया नहीं, बट पढ़ाया नहीं तो क्या यूज नहीं होता वो। मैं तुम्हें लामिस थ्योरम बताऊँ अभी, क्या यूज कर लोगे। स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन हेडिंग तो छोटा एंगल का अप्रोक्सीमेशन के हिंदी बताना यार। <laughs> अगर तुम यहाँ पे लेक्चर देख रहे हो, तुम लास्ट तक आए हो तो नीचे अप्रोक्सीमेशन की हिंदी टाइप करना, ताकि मैं जान पाऊँ कि अच्छा इसने लेक्चर यहाँ तक किया है, स्किप नहीं किया कुछ भी। स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन कैसे काम करती है? थीटा थी, ठीक है। सपोज हमने क्या किया कि इसको आगे बढ़ा के इसको ऐसे कर दिया, ठीक है। ये थीटा के लिए परपेंडिकुलर था, ये हाइपोटेन्यूज था, ये बेस था। इस इसे हमने आगे बढ़ाया और इसे एक आर्क बना दिया। क्या बना दिया? आर्क, ताकि ये सर्कुलर का एक पार्ट हो जाए, ठीक। क्या हमने किया, ये एक आर्क बनाया, सर्कुलर का पार्ट हो जाए। अब हमने थीटा को छोटा करना चालू किया। क्या करना चालू किया? थीटा को छोटा करना चालू किया। ये परपेंडिकुलर है, ये थीटा छोटा हुआ, बेस है, हाइपोटेन्यूज है, ये वाला जो आर्क है वो और छोटा हो गया। क्या हो गया? छोटा हो गया। इसे और थोड़ा छोटा करते हैं, ध्यान से देते जाना, देखते जाना, कहीं पे भी छोटा समझ नहीं आएगा। बहुत छोटा हमने कर दिया, यू, या, यू, आ, ये हम छोटा।
इतना छोटा? हाँ मास्टर साहब इतना ही छोटा। अब इसको हमने क्या किया, और आगे जा भाई, ये हो गया इसका परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर को अंदर लिखते हैं, ये हो गया बेस, ये हो गया हाइपोटेन्यूज। अब क्या हुआ, ये जो आर्क है वो और छोटा हो गया, आर्क क्या हो गया, और छोटा हो गया, ठीक है। इसको हमने और छोटा किया, ये हाइपोटेन्यूज, ये बेस, ये परपेंडिकुलर और ये आर्क। यहाँ पे तुमको दिख रहा है कि ये जो आर्क है वो जैसे जैसे ये छोटा होते जा रहा है परपेंडिकुलर, वैसे वैसे ये वाला जो गैप है वो सटते जा रहा है, चिपकते जा रहा है, और एक टाइम पे अप्रॉक्सीमेटली जो है वो परपेंडिकुलर जो है वो हाइपो ये आर्क लेंथ के इक्वल हो गया। Approximately at very small angle perpendicular is equal to the arc length. क्या मेरी बात क्लियर है? और क्या बात देखो, बहुत छोटा होते होते जो बेस है वो अप्रॉक्स हाइपोटेन्यूज के पास आ जाएगा, तो बेस जो है अप्रॉक्सीमेटली हाइपोटेन्यूज के इक्वल हो जाएगा। क्या ये दो बात दिख गई इस छोटे एंगल के लिए? ठीक है। अब इसके लिए आप क्या करो, साइन थीटा लिखो इस छोटे वाले ट्रायंगल के लिए। साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर किसके इक्वल है, परपेंडिकुलर लेंथ के इक्वल है, हाइपोटेन्यूज बी के इक्वल है। और यहाँ से ध्यान देना, ये जो बी है वो इतना बड़ा जो रेडियस था, इस रेडियस के भी अप्रॉक्स हो गया, क्योंकि ये जो रेडियस है वो चिपकते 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 इस पॉइंट पे आ गया, तो ये जो रेडियस है, जो सर्कुलर आर्क था, उसका भी बी ही वैल्यू हो जाएगा, यानी कि बी जो है वो अप्रॉक्सीमेटली एच के इक्वल है और ये जो है अप्रॉक्सीमेटली रेडियस के इक्वल है। तो यानी कि जो एच है यहाँ पे, ये जो एच है वो अप्रॉक्सीमेटली आर के इक्वल हो गया। अब एल बाई आर क्या है, एंगल है, यानी कि थीटा है। तो बहुत छोटे एंगल के लिए जो साइन थीटा होता है वो थीटा के बराबर होता है। वैसे ही कॉस थीटा लिखो, ये पहला आपका पॉइंट हो, ये याद रखना। याद नहीं रखोगे दस लाख सालों में भी सिलेक्शन नहीं होगा। याद रखोगे मैं नहीं बता सकता सिलेक्शन होगा या नहीं, बट नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, इस बात की गारंटी है। कॉस थीटा लिखते हैं, cos theta B by H. B कितना है, एच के बराबर ही है अप्रॉक्सीमेटली, तो एच बाई एच लिखा, एच से एच कैंसल, वन, यानी कि बहुत छोटे एंगल के लिए कॉस थीटा की वैल्यू वन के बराबर होती है। टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है sine theta upon cos theta. छोटे एंगल के लिए साइन थीटा थीटा के बराबर, कॉस थीटा वन के बराबर, यानी टेन थीटा भी थीटा के बराबर। तो टेन थीटा भी यहाँ पे इक्वल टू देने के बजाय आप अप्रॉक्सीमेटली यूज कर सकते हो, ये अप्रॉक्सीमेशन का साइन होता है, नीचे इक्वल ऊपर में लहरों के जैसी एक रेखा। टेन थीटा भी अप्रॉक्सीमेटली छोटे एंगल के लिए वन के बराबर होता है। ये थीटा कितना छोटा हो मास्टर साहब, कुछ क्वांटिफाई कर दो। मैंने बोला कि बच्चा थीटा अगर एक से लेकर के दस डिग्री के बीच होगा तो हम उसे छोटा कंसिडर करेंगे। If theta is between one degree to ten degree then it is consider as Small angle, यानी कि अगर कभी आपको दिया जाए क्वेश्चन के तौर पे कि साइन आठ डिग्री की वैल्यू क्या होगी, तो आप आठ लिख दोगे। क्या लिख दोगे? आठ लिख दोगे, सिंपल सी बात है, ठीक। यहाँ पे एक बात ध्यान दो, तो इस थीटा is between one degree नहीं रे पागल, one radian to ten radian. तो अगर साइन एट रेडियन दिया हो तो आप एट रेडियन लिख दोगे। यहाँ पे एक बात और ध्यान रखना, डिग्री नहीं, तो साइन थीटा इक्वल थीटा, ये थीटा रेडियन में आएगा हमेशा, डिग्री में नहीं आएगा, एक रेडियन है ये, ठीक है। बात हमेशा याद रखना, ये डिग्री विग्री नहीं है, कांस्टेंट वॉन्स्टेंट नहीं है। तो इतनी चीज़ हमने आज के लेक्चर में की है, स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन और ट्रिग्नोमेट्री की बेसिक आइडेंटिटीज और रेशियोज। अब मैं वो चीज़ें नहीं बताऊंगा कि sine one eighty plus pi, sine ninety plus pi, ये सब चीज़ें बेकार है, ये सब फिजिक्स में काम नहीं आती, मैथ्स में काम आती है, मैथ्स वाले teacher बताएंगे आपको, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री कर ली, स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन कर लिया, प्रोपोर्शनैलिटी देख ली हमने, एंगल का फील ले लिया कि एंगल क्यों इंट्रोड्यूस हुआ था, ठीक है, एंगल का वो सिग्निफिकेंस देख लिया, क्या नापती है, क्या सारी चीज़ें हैं, यूनिट कन्वर्जन देख लिया, और अगले लेक्चर में मिलेंगे बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन के साथ। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय। ये बात याद रखना कि ये प्लेटफॉर्म भारत का सबसे ज़्यादा क्रेडिबल प्लेटफॉर्म है आईआईटी की तैयारी करने के लिए। दूसरा प्रॉमिस, हमारे कॉपी से ही सवाल आते हैं। Take care, good night.